नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। संपादकीय से संबंधित आज के इस वीडियो में हम द हिंदू में पब्लिश दो संपादकीय पर चर्चा करने वाले हैं। इसमें पहला संपादकीय जिसका शीर्षक है पेंडेमिक रेजिलियंस और दूसरा डिलेइंग द इनएविटेबल शामिल है। चलिए एक एक कर इन दोनों संपादकीय पर हम विस्तार पूर्वक चर्चा करते हैं। सबसे पहले हम चर्चा करते हैं डिलेइंग द इनएविटेबल पर, और यह संपादकीय जीएस पेपर थर्ड में शामिल विषय आर्थिक नीति के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। देखते हैं इस संपादकीय को विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार क्या है? इसका आधार है इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड के तहत नई कार्रवाई को तीन महीने तक निलंबित करने की योजना। तो हम यहां पर चर्चा करते हैं कि इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड क्या है, लेकिन उससे पहले हम इन दोनों शब्दों को इंसॉल्वेंसी और बैंक्रप्सी को जानते हैं कि आखिर इसका अर्थ क्या है। इंसॉल्वेंसी का अर्थ है कि एक ऐसी स्थिति जहां किसी संस्था या किसी व्यक्ति की परिसंपत्ति की तुलना में उसका दायित्व वह क्या होता है, ज्यादा होता है। मतलब उस पर ऋण का भार ज्यादा होता है जितनी उसके पास परिसंपत्तियां हैं। साथ ही अपने इस दायित्व या ऋण के निर्वाह हेतु उसके पास नगद की व्यवस्था करने का भी सामर्थ्य नहीं है। तो यह तो बात हुई इंसॉल्वेंसी की। अब हम बात करते हैं बैंक्रप्सी की। यह क्या है? तो यह एक विधिक प्रक्रिया है जिसका उद्देश्य सरकार की मदद के द्वारा इंसॉल्वेंसी स्थिति का सामना करने वाले किसी व्यक्ति को वित्तीय समाधान देना होता है। तो हमने इंसॉल्वेंसी भी देख लिया कि यह क्या है, हमने यह भी देख लिया कि बैंक्रप्सी क्या है। अब यहां पर कि इन्हीं दोनों मतलब इंसॉल्वेंसी और बैंक्रप्सी के समाधान को प्रस्तुत करने के लिए इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड 2016 को लाया गया है, जिसका उद्देश्य है कि न्यायिक प्रक्रिया से बाहर ऋणदाता जैसे कि बैंक और ऋण प्राप्तकर्ता जैसे कि कोई भी व्यक्ति या कोई कॉर्पोरेट, इन दोनों के मध्य विवाद का समाधान प्रस्तुत करना। अब हम एक नजर इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड 2016 की प्रक्रिया पर डालते हैं। देखिए, इसमें सबसे पहले डिफॉल्टर, डिफॉल्टर के यहां पर क्या अर्थ है कि जिसने बैंक से ऋण लिया है वह बैंक को ऋण वापस नहीं कर रहा है। तो डिफॉल्टर की परिसंपत्ति को बैंक अपने नियंत्रण में ले लेती है और 180 दिन के भीतर इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड की प्रक्रिया पूरी की जाती है।
अब हम उदाहरण लेते हैं कि मान लें कि चार बैंकों, ये बैंक है ए, बी, सी और डी, तो इन चार बैंकों का दायित्व या ऋण एक व्यक्ति एनएम पर है। अब ये कोई भी व्यक्ति हो, तो चारों बैंक मिलकर एक इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल को नियुक्त करते हैं। फिर ये इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल इस व्यक्ति मतलब इस एनएम को इससे यह पूछेगा कि वह कब तक और कितना ऋण इन बैंकों को वापस करेगा। ऋण प्राप्तकर्ता मतलब यह डिफॉल्टर जो भी प्रस्ताव इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल को देगा तो इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल क्या करेगा, उस प्रस्ताव को इन बैंकों के पास ले जाएगा। अब देखिए, यह जो प्रस्ताव है, इस प्रस्ताव के पक्ष में या विपक्ष पर जो भी निर्णय आएगा वह निर्णय दो आधारों पर तय किया जाता है। ये दो आधार क्या क्या है जरा वो देखिए। पहला कि चारों बैंकों के द्वारा जो कुल ऋण इस व्यक्ति को मतलब डिफॉल्टर को दिया गया है, तो पक्ष या विपक्ष में उन्हीं बैंकों के मत को स्वीकार किया जाएगा जिनके दिए गए ऋण का मान कुल ऋण का कितना हो, साठ प्रतिशत हो। यह बात आपको समझ में आ गई होगी। और देखिए दूसरा आधार कि पक्ष या विपक्ष में मत देने वाले बैंकों की संख्या कितनी होनी चाहिए, पचास प्रतिशत से ज्यादा होनी चाहिए। तो अगर प्रस्ताव के पक्ष में मत जाता है, मतलब कि डिफॉल्टर ने जो प्रस्ताव आईपी को दिया और इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल ने इस प्रस्ताव को इन चारों बैंकों के सामने प्रस्तुत किया और अगर इन चारों बैंकों ने इस प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया तब तो कोई बात नहीं। अगर इस प्रस्ताव के विपक्ष में मत जाता है, मतलब कि चार में से जो बैंक है उसमें से ऐसे बैंक जिनके ऋण का मान कुल ऋण के साठ प्रतिशत से ज्यादा है, या जो चार बैंकों ने मत दिया तो उसमें विपक्ष में पड़ने वाले मत जो है वो पचास प्रतिशत से अगर ज्यादा है, तो फिर डिफॉल्टर की जो परिसंपत्ति है वह किसके पास चली जाएगी, इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल्स के पास चली जाएगी। और फिर इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल्स परिसंपत्ति का लिक्विडेशन या बिक्री करता है। कुल मिलाकर यहां पर इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल उस कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की भूमिका में होता है। हां, अगर यह जो डिफॉल्टर है वो अगर अपील करना चाहता है तो वह अपील कर सकता है। तो देखिए यहां पर क्या शर्त है। शर्त यहां पर यह है कि अगर व्यक्तिगत स्तर पर वह डिफॉल्टर है तो वह डेट रिकवरी ट्रिब्यूनल्स में जा सकता है अपील हेतु, या अगर कोई कंपनी है तो फिर वह नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल में जा सकता है अपील करने के लिए। अब ये इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल्स कौन होते हैं? तो ये लेखांकन में कुशल होते हैं, और आईबीबीआई मतलब insolvency and bankruptcy board of India से इन्हें लाइसेंस प्राप्त होता है। Insolvency and bankruptcy board of India insolvency and bankruptcy code की प्रक्रिया का निर्देशन करता है। अब हम आ जाते हैं मुख्य मुद्दे पर। तो आईबीसी के निलंबन की क्या पृष्ठभूमि रही है इस वित्तीय वर्ष में, मतलब 2020-21 में। तो आईबीसी के द्वारा ध्यान दीजिएगा, आईबीसी के अंतर्गत नई कार्रवाई को निलंबित रखने के उद्देश्य से जून में एक अध्यादेश लाया गया, जिसमें नई कार्रवाई के निलंबन के लिए 25 तारीख के बाद की तिथि तय की गई। मतलब यह कि 25 मार्च से उस तिथि को प्रभावी कर दिया गया है। और सितंबर में सरकार ने इससे संबंधित एक विधेयक लाया, जिसने जून महीने में जो अध्यादेश जारी किया गया था उसका स्थान ले लिया। अब यहां पर यह है कि जून महीने में सरकार के द्वारा जो अध्यादेश लाया गया था और सितंबर में सरकार ने उस अध्यादेश के स्थान पर विधेयक लाया ताकि आईबीसी के अंतर्गत नई कार्रवाई 25 मार्च के बाद से प्रारंभ ना हो, तो यह व्यवस्था आगामी 25 दिसंबर को समाप्त होने वाली थी। तो सरकार ने इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड के तहत नए मामले लाने की कार्रवाई को निलंबित रखने की समय सीमा का विस्तार किया है और यह समय सीमा अब कितना हो चुका है, 31 मार्च 2021 तक। इसका मतलब यहां पर यह है कि 2020-21 वित्तीय वर्ष में अगर कोई भी ऋण प्राप्त करता बैंकों को ऋण देने में असमर्थ होता है तो असमर्थ होने के बावजूद भी इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड के अंतर्गत उसके विरुद्ध कोई नई कार्रवाई प्रारंभ नहीं की जाएगी। हां, यहां यह बात ध्यान देने योग्य है कि अगर कोई ऋण प्राप्त करता 25 मार्च से पूर्व ही वह डिफॉल्टर हो गया है तो फिर उसके विरुद्ध इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड की कार्रवाई की जाएगी। वहीं आगे आत्मनिर्भर भारत पैकेज के तहत सरकार ने इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड के तहत कार्रवाई शुरू करने के मामले में फंसे कर्ज की न्यूनतम सीमा 1 लाख रुपए से बढ़ाकर 1 करोड़ रुपए कर दी है। इससे मुख्य रूप से माइक्रो, स्मॉल और मीडियम इंटरप्राइजेस को कर्ज लौटाने में चूक को लेकर दिवाला कानून के तहत या इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड के तहत किसी भी तरह की कार्रवाई से राहत मिलेगी। अब हम यह देखते हैं कि आखिर निलंबन की आवश्यकता क्यों पड़ी। तो 2020-21 तक आईबीसी के अंतर्गत नई कार्रवाई से संबंधित निलंबन की यह प्रक्रिया काफी उचित है। उसका कारण यह है कि अर्थव्यवस्था पर महामारी का प्रभाव अभी भी मौजूद है और 2020-21 की पहली तिमाही की तुलना में दूसरी तिमाही में जीडीपी में संकुचन दर में गिरावट के बावजूद भारतीय अर्थव्यवस्था मंदी के दौर में है और आर्थिक क्रियाकलाप को सामान्य होने में अभी समय लगेगा। ऐसी स्थिति में आईबीसी के तहत नई कार्रवाई पर निलंबन का जो निर्णय लिया गया है, तो इससे तनाव रहित और एक निश्चित समयावधि में, निश्चित समयावधि का मतलब यहां पर है कि मार्च 2021 तक कंपनियों को अपने व्यवसाय को फिर से सुधारने में यह क्या करेगा, मदद करेगा। परंतु यह नई व्यवस्था, यहां पर परंतु इसलिए क्योंकि यहां हमने बात की है सकारात्मक पक्ष की, लेकिन वहीं यह बात कही जा रही है कि यह नई व्यवस्था बैंकों की परिसंपत्ति वृद्धि पर भी प्रभाव डालेगा, क्योंकि अब जिस ऋण पर लंबे समय से बैंक को ना तो मूलधन और ना ही ब्याज की प्राप्ति हो रही थी, तो इस ऋण को वापस लेने की प्रक्रिया को प्रारंभ करने का जो अब समय है वह मार्च 2021 के बाद है। वहीं उद्योग जगत के उत्साह में भी यह वृद्धि का कार्य नहीं करेगा। क्यों? इसका कारण यहां पर यह है कि कुछ कंपनियां आईबीसी की प्रक्रिया में शामिल होना चाहती है। उसका कारण यहां पर यह है कि लॉकडाउन की समाप्ति के बाद भी कुछ कंपनियों की आर्थिक स्थिति में सुधार नहीं हुआ है। तो आईबीसी के नए प्रावधान इन कंपनियों को निकास मार्ग नहीं दे रहा है। निकास मार्ग का मतलब यहां पर यह है कि ये कंपनियां अपने आर्थिक क्रियाकलाप को समेटना चाहती है और उनके पास जो भी परिसंपत्तियां हैं उन परिसंपत्तियों के आधार पर बैंकों के ऋण को वह चुकाना चाहती हैं। लेकिन अब जो आईबीसी के अंतर्गत कार्रवाई के निलंबन की व्यवस्था सरकार के द्वारा लाई गई है, तो फिर इन कंपनियों के यह निकास मार्ग को रोकता है। और यह भी हो सकता है कि 31 मार्च 2021 तक इन कंपनियों की जो परिसंपत्तियां हैं उसके बाजार मूल्य में गिरावट हो, और अगर बाजार मूल्य में गिरावट होती है तो फिर यह नुकसानदायक है दोनों के लिए, एक तो ऋणदाता के लिए जिन्होंने इन कंपनियों को ऋण दिया है और दूसरा इन ऋण प्राप्तकर्ता के लिए भी, क्योंकि इसी परिसंपत्ति के आधार पर यह ऋण प्राप्तकर्ता ऋणदाता को ऋण चुकाएंगे। तो फिर क्या होना चाहिए? तो होना तो यह चाहिए कि इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड की नई निलंबन कार्रवाई में अनिवार्यता की बजाय इसे स्वेच्छा के रूप में रखा जाना चाहिए, ताकि जो कंपनी अपने ऋण का भुगतान कर अपने वर्तमान आर्थिक क्रियाकलाप से बाहर होना चाहते हैं वो बाहर हो सके, इससे बैंक की परिसंपत्तियों पर भी प्रभाव नहीं पड़ेगा, बैंक के ऋण देने की शक्ति भी कम नहीं होगी। परिणाम यह होगा कि निवेश में वृद्धि होगी, निवेश में वृद्धि होने से रोजगार में वृद्धि होगी, रोजगार में वृद्धि होने से समाज में आय में वृद्धि होगी, आय में वृद्धि होने से मांग में वृद्धि होगी, तो फिर भविष्य में हमें आर्थिक सुचक्र दिखाई देगा। तो इस प्रकार हमने इस संपादकीय के माध्यम से यह देखा कि हाल ही में सरकार के द्वारा यह जो निर्णय लिया गया है कि इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड के तहत नई कार्रवाई को 31 मार्च 2021 तक निलंबित किया जाए, तो आखिर यह व्यवस्था क्या है, इसके क्या फायदे हैं और वहीं इसकी क्या सीमाएं हैं, इस पर हमने चर्चा की। अब हम बढ़ते हैं अपने दूसरे संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है पेंडेमिक रेजिलियंस। यह संपादकीय जीएस पेपर टू में शामिल विषय स्वास्थ्य एवं विकास एवं प्रबंधन से संबंधित विषय के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। देखते हैं इस संपादकीय को विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार है गृह मंत्रालय की संसदीय स्थायी समिति द्वारा राज्यसभा सभापति को रिपोर्ट सौंपना। अब इस समिति ने निम्न क्षेत्रों में सुझाव दिए हैं। देखिए कौन कौन से क्षेत्र हैं। एक, मिड डे मील, दूसरा राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण, तीसरा योजना का क्रियान्वयन और चौथा कोविड 19 महामारी एवं निजी अस्पताल। अब हम एक एक कर इन क्षेत्रों से संबंधित जो चिंताएं और जो सुझाव दिए गए हैं उस पर चर्चा करते हैं। सबसे पहले मिड डे मील। समिति के अनुसार 9 महीनों से ज्यादा स्कूलों के बंद होने के कारण कई बच्चे मिड डे मील को प्राप्त करने में वंचित रहे। समिति ने यह बात भी कही है कि कई राज्यों के द्वारा छात्रों को घर तक सूखा राशन और भत्ता देने की व्यवस्था की गई है, परंतु यह सभी राज्यों में एक जैसा नहीं है। तो फिर समिति ने क्या सुझाव दिया है? समिति ने यह सुझाव दिया कि गृह मंत्रालय, खाद्य और सार्वजनिक वितरण विभाग और राज्य सरकार यह सुनिश्चित करे कि स्थानीय प्रशासन समय पर इन छात्रों को राशन वितरित करेगा, साथ ही साथ स्कूल खुलने तक इस राशन वितरण को स्थानीय प्रशासन जारी रखेगा। आगे राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण, देखिए इसके विषय में समिति ने क्या बात कही है। समिति ने यह बात कही है कि कोविड महामारी जो किसी भी प्राकृतिक आपदा के विपरीत थी, परंतु इस स्थिति में भी राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण ने अपनी जिम्मेवारी को बखूबी संभाला। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण की स्थापना 2005 ईस्वी में हुई थी और यह गृह मंत्रालय के अंतर्गत कार्य करता है।
समिति ने कुछ सुझाव दिए। समिति ने यह सुझाव दिया कि भविष्य में कोविड 19 जैसी महामारी से निपटने और उसके उचित प्रबंधन के लिए राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण में एक अलग विंग का गठन किया जा सकता है और राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के अंतर्गत जिस नए विंग का गठन किया जाएगा यह प्रभावी रूप से कार्य करे, इसके लिए यह आवश्यक होगा कि सार्वजनिक क्षेत्र, कॉरपोरेट्स, गैर सरकारी संगठन और सरकार के मध्य बेहतर साझेदारी हो। अब हम बात करते हैं तीसरे क्षेत्र की, यह है योजनाओं का क्रियान्वयन। देखिए समिति क्या कह रही है। समिति ने यह बात कही कि अर्थव्यवस्था पर महामारी के प्रभाव को कम करने के लिए सरकार के द्वारा कई आर्थिक उपायों को लाया गया, परंतु क्रियान्वयन के स्तर पर ये उपाय उचित रूप में लागू नहीं किए गए। तो समिति ने यह सुझाव दिया है कि इन उपायों को जमीनी स्तर पर प्रभावी रूप से लागू करने के लिए यह आवश्यक है कि सरकार निगरानी तंत्र को मजबूत करे। साथ ही साथ यह भी सुझाव दिया कि किसानों, कॉरपोरेट और गैर कृषि सूक्ष्म लघु उद्योगों की ऋण आवश्यकता की भी पूर्ति हो, सरकार इसे भी सुनिश्चित करे। अब हम आते हैं चौथे क्षेत्र पर, वह है कोविड 19 महामारी एवं निजी अस्पताल। देखिए, यह जो संपादकीय है द हिंदू का, वह मुख्य रूप से इसी पर आधारित है। समिति ने क्या बात की, जरा उस पर गौर कीजिए। समिति ने यह बात कही कि कोविड 19 रोगियों के लिए निजी अस्पतालों में जो बेड आरक्षित किए गए थे, उस बेड के लिए कोविड 19 रोगियों से अत्यधिक शुल्क वसूला गया। समिति ने कुछ सुझाव दिए, देखिए क्या, तो निजी अस्पतालों पर नियंत्रण हेतु उपयुक्त कानून का निर्माण हो, क्योंकि निजी अस्पतालों पर नियंत्रण हेतु जो मौजूदा कानून है वह कानून अपने पूरे स्वरूप में इन निजी अस्पतालों पर नियंत्रण स्थापित नहीं कर पा रहा है। दूसरा, राष्ट्रीय स्तर पर एक व्यापक सार्वजनिक स्वास्थ्य अधिनियम की आवश्यकता है। उसके अलावा जो दवा है उन दवा के उत्पाद का मानकीकरण तय हो, और दूसरा, दवा की बिक्री से संबंधित जो कालाबाजारी है उस पर रोक लगे। और फिर सरकार को सस्ती और प्रभावी दवाओं से संबंधित जागरूकता अभियान चलानी चाहिए ताकि लोग महामारी के समय घबराएं नहीं और महंगी दवाओं पर अनावश्यक खर्च ना करें। उसके अलावा वैसे कोविड रोगी जो बीमा के अंतर्गत आते हैं या यूं कहें कि जिन्होंने अपना बीमा करवाया है, तो फिर उनके कोविड का उपचार कैशलेस किया जाए। अब हम समिति के द्वारा स्वास्थ्य पर जो रिपोर्ट दी गई है उस पर समीक्षा करते हैं। समिति ने क्या बात कही है कि एक व्यापक सार्वजनिक स्वास्थ्य अधिनियम लाया जाए। यह सुझाव स्वागत योग्य है, इसलिए क्योंकि कोविड 19 महामारी ने सार्वजनिक स्वास्थ्य अवसंरचना की कमियों को उजागर कर दिया। अगर नेशनल हेल्थ प्रोफाइल 2019 की डेटा की हम बात करें तो इसके अनुसार हजार बेड की क्षमता वाले कितने सरकारी अस्पताल हैं, तो यह सरकारी अस्पताल हैं कुल सरकारी अस्पताल का एक प्रतिशत से भी कम। इसका मतलब यहां पर यह है कि देश में जितने भी सरकारी अस्पताल हैं उसमें से एक प्रतिशत से कम अस्पतालों में हजार बेड की क्षमता है। उसके अलावा सार्वजनिक स्वास्थ्य अवसंरचना में निवेश की कमी के कारण कोविड 19 महामारी के दौरान रोगी निजी अस्पताल में जाने को मजबूर हुए हैं और निजी अस्पतालों ने जो मनमाना शुल्क वसूला है उसका कारण यह है कि निजी अस्पताल से संबंधित नियामकीय नियंत्रण कम है। उसके बाद समिति ने बीमा कवरेज की बात की, तो क्या सुझाव दिया था कि बीमा कवरेज वाले कोविड रोगी का कैशलेस इलाज कराया जाए। अब देखिए क्या हुआ है कि महामारी के प्रभाव के कारण वरिष्ठ नागरिकों के बीमा से संबंधित जो प्रीमियम होते हैं उसमें इन्होंने बढ़ोतरी कर दी है। कितनी? तो जितनी बीमा की राशि है तो उससे जो प्रीमियम दिया जाता है उस प्रीमियम में 25% तक की वृद्धि कर दी है। मतलब आप यूं समझिए कि जो प्रीमियम पहले 100 रुपए दी जाती थी उसमें अगर 25% की वृद्धि करने का मतलब है कि अब प्रीमियम कितनी दी जा रही है, 125 रुपए। उसके अलावा IRDAI ने, जो बीमा से संबंधित नियामकी प्राधिकरण है, ने पिछले वर्ष जीवन बीमा के लिए अधिकतम उम्र कितनी कर दी है, 65 वर्ष कर दी है। तो हमें पता है कि कोरोना वायरस से सर्वाधिक खतरा वरिष्ठ नागरिकों को है और अगर वरिष्ठ नागरिकों को उनके जीवन पर बीमा ही नहीं मिलेगा तो फिर यह मानव सुरक्षा या मानव अधिकार के दृष्टिकोण से सही नहीं है। तो IRDAI के द्वारा जीवन बीमा के लिए जो अधिकतम उम्र 65 वर्ष कर दी गई है, यह वरिष्ठ नागरिकों को काफी प्रभावित करता है। दवा के संदर्भ में भी समिति ने सुझाव दिया है। तो संपादकीय में यह बात कही जा रही है कि जो भी एसेंशियल ड्रग्स हैं, जो आवश्यक दवाइयां हैं, उनकी खरीद कौन करे, केंद्र करे।
और केंद्र क्या करे कि परिस्थिति के अनुसार इन दवाओं को कम मूल्य पर या निःशुल्क बेचे। अब निष्कर्ष रूप में हम यहां पर यह बात कह सकते हैं कि सार्वभौमिक स्वास्थ्य सुविधा को उचित रूप से लागू किया जाए ताकि कोई भी व्यक्ति ना छूटे, और इसका संचालन राज्य द्वारा किया जाना चाहिए। हां, निजी क्षेत्र को अगर आप शामिल करना चाहते हैं तो शामिल कीजिए, लेकिन यह मात्र एक विकल्प के रूप में होना चाहिए, ना कि अनिवार्यता होनी चाहिए। क्योंकि कोविड 19 महामारी ने स्वास्थ्य के मामले में निजी क्षेत्र पर जो हमारी निर्भरता है, तो इस निर्भरता संबंधी खतरे को उजागर कर दिया है। और यह कि सार्वभौमिक स्वास्थ्य सुविधा सभी को उचित रूप से मिले, यह तब संभव है जब सार्वभौमिक पहुंच वाली सार्वजनिक सुविधाओं पर सार्वजनिक व्यय वृद्धि जीडीपी का ढाई प्रतिशत हो, जैसा कि सरकार ने वादा किया है। अब इस संपादकीय से संबंधित यह प्रश्न प्रश्न है कि कोविड 19 को ध्यान में रखते हुए स्वास्थ्य संबंधी सुधार के उपाय बताएं। इस प्रकार संपादकीय से संबंधित आज के इस वीडियो में हमने दो संपादकीय पर चर्चा की। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।